दोस्तों, जब से भारत ने फ्रांस से 36 की संख्या में राफेल फाइटर जेट को खरीदा है, जभी से ही फ्रांस के पास राफेल फाइटर जेट के खूब दबाकर ऑर्डर आने शुरू हो गए थे। लेकिन आज एक देश ने फ्रांस को एक ऐसा झटका दिया है जिसकी वजह से फ्रांस को 8 से 10 बिलियन डॉलर का चूना लगने वाला है, क्योंकि इस देश की तरफ से फ्रांस के साथ डील करने को साफ-साफ मना कर दिया गया है और ये फ्रांस के लिए सबसे बड़ा झटका होने वाला है। तो जैसा कि आप सभी जानते ही हो कि इस समय फ्रांस के पास अच्छी खासी क्वांटिटी में राफेल फाइटर जेट के ऑर्डर पेंडिंग में पड़े हुए हैं। इस समय फ्रांस की राफेल फाइटर जेट की असेंबली लाइन को देखा जाए तो ये असेंबली लाइन पांच सालों के लिए खचाखच भरी हुई है और अगर कोई देश आज भी फ्रांस से राफेल फाइटर जेट को लेना चाहता है तो उस देश को पांच सालों बाद राफेल फाइटर जेट मिलने शुरू होंगे। और ये कंडीशन जब होगी जब फ्रांस अपनी पूरी असेंबली लाइन को फुल पावर के साथ में चलाता रहेगा। इस समय फ्रांस की राफेल फाइटर जेट को बनाने की स्पीड को देखा जाए तो फ्रांस हर साल 36 राफेल फाइटर जेट को बनाकर तैयार कर सकता है। लेकिन फ्रांस का यह कहना है कि इस साल और अगले साल हम पूरी पावर के साथ में राफेल फाइटर जेट को बनाकर तैयार नहीं कर पाएंगे, क्योंकि लगातार मटेरियल का इश्यू चल रहा है, जिस कारण फ्रांस आने वाले दो सालों तक राफेल फाइटर जेट को 36 की संख्या में बनाकर तैयार नहीं कर पाएगा। साथ में फ्रांस का यह भी कहना है कि तीसरे साल भी हम इस बात की उम्मीद कर सकते हैं कि हम तीसरे साल में 36 राफेल फाइटर जेट को बनाकर तैयार कर पाएंगे, लेकिन ये बात अभी पूरी तरीके से कंफर्म नहीं है कि हम तीसरे साल भी 36 राफेल फाइटर जेट को बना पाएंगे या फिर नहीं। इस समय देखा जाए तो फ्रांस के पास एक सौ चौबीस राफेल फाइटर जेट के ऑर्डर पेंडिंग में पड़े हुए हैं, जिसमें से 30 राफेल फाइटर जेट तो इजिप्ट के हैं, 6 राफेल फाइटर जेट ग्रीस के हैं और फ्रांस की वायुसेना ने 28 राफेल फाइटर जेट का पहले ऑर्डर दिया था और फ्रांस की वायुसेना ने अब चौवन और नए राफेल फाइटर जेट का ऑर्डर दे दिया है। राफेल फाइटर जेट के नए ऑर्डर की बात की जाए तो इस समय इंडोनेशिया ने फ्रांस को 42 राफेल फाइटर जेट का ऑर्डर दिया है और 12 की संख्या में साइबेरिया ने भी फ्रांस को राफेल फाइटर जेट का ऑर्डर दिया है। साथ में यूएई की तरफ से भी फ्रांस को 80 राफेल फाइटर जेट का ऑर्डर दिया गया था, लेकिन अब यूएई की तरफ से 80 राफेल फाइटर जेट के ऑर्डर को पेंडिंग में डाल दिया गया है। इस डील को होल्ड करने के पीछे सबसे बड़ा कारण यह भी है कि इस समय जो टेलीग्राम के सीईओ हैं ये रशिया और यूएई के नागरिक हैं और इनको फ्रांस में अरेस्ट कर लिया गया है, जिस कारण इस समय यूएई, यूएई फ्रांस पर काफी ज्यादा गुस्सा है, इसीलिए ही यूएई की तरफ से ये डील होल्ड पर डाली गई है। और अगर इस समय यूएई के 80 राफेल फाइटर जेट के ऑर्डर को भी हटा दिया जाए तो इस समय फ्रांस के पास 124 राफेल फाइटर जेट के ऑर्डर अभी भी पेंडिंग में पड़े हुए हैं। इसका सीधा सा मतलब यह है कि अगर हम एमआरएफए डील में राफेल फाइटर जेट को सेलेक्ट कर भी लेते हैं तो पहले तो ये फाइटर जेट हमको अब से पांच सालों बाद मिलने शुरू होंगे, यानी कि दो हज़ार उनतीस से हमको रफाल फाइटर जेट मिलने शुरू होंगे और ये कंडीशन जब है जब आज ही भारत की तरफ से फ्रांस को रफाल फाइटर जेट का ऑर्डर दिया जाता है। और अगर फ्रांस की तरफ से कोई भी असेंबली लाइन भारत के अंदर लगाने की कोशिश भी की जाती है तो उसमें भी अच्छा खासा टाइम लगने वाला है, क्योंकि किसी भी असेंबली लाइन को सेट करने में ढाई सालों का समय लग जाता है। यानी भारत में भी अगर रफाल फाइटर जेट की फैसिलिटी लग जाती है तो भारत वाली फैसिलिटी से भी 36 महीनों बाद ही रफाल फाइटर जेट निकलने शुरू होंगे। यानी कि आज भी हम रफाल फाइटर जेट का ऑर्डर देते हैं तो ये फाइटर जेट हमको 2027 के मिड से मिलने शुरू होंगे। 2032 के आसपास तक ये ऑर्डर हमारा पूरा हो पाएगा। और इतना तो पाकिस्तान की वायुसेना के पास 100 की संख्या में स्टेल्थ फाइटर जेट आ जाएंगे, वहीं पर चाइना के पास 500 की संख्या में स्टेल्थ फाइटर जेट आ जाएंगे। और चाहकर भी हम रफाल फाइटर जेट से इन स्टेल्थ फाइटर जेट का मुकाबला नहीं कर पाएंगे।